22 जनवरी को अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है भगवान श्री राम की, और उसको लेकर के पूरे देश भर की बात करें, हरियाणा की बात करें, चंडीगढ़ की बात करें, पूरा राम में माहौल हो रखा है। जहां जगह जगह कीर्तन हो रहे हैं, भंडारे हो रहे हैं। वहीं अगर यवनिका गार्डन की बात करें, पंचकुला के यवनिका गार्डन में आप देख सकते हैं कि 2 दिवसीय जो राष्ट्रीय स्तरीय चित्रकला कार्यशाला लगाई गई है और वो संस्कार भारती की ओर से लगाई गई है। और आप देखेंगे कि किस तरह से पूरा जो पार्क है वो राम में कर रखा है कि राम के पोस्टर, और पोस्टर भी ऐसा नहीं है कि किसी कलाकार से बनवाए गए हैं, आम आदमियों के द्वारा ये पोस्टर बनाए गए हैं। यहाँ खाली जो पेपर इन्होंने लगाया था उसके बाद पोस्टर्स बनाए गए हैं। कितनी अच्छी कला जो है वो आप देख सकते हैं कि की गई है और हर एक पोस्टर अपने आप में कुछ ना कुछ कहता है। राम भगवान के जो पोस्टर हैं उसमें हनुमान दिख रहे हैं, सीता माता दिख रही है। हर एक पोस्टर अपने आप में जीवंत कहीं ना कहीं चीज़ लिए हुए है, अपनी बात लिए हुए है। हमारे साथ तरुण भंडारी हैं, मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी के पब्लिसिटी एडवाइज़र हैं, उनसे बात करेंगे और उनसे जानेंगे। तरुण जी, किस तरह से देखते हैं ये पूरा जो संस्कार भारती की ओर से प्रोग्राम किया गया है?
ऐसा है कि दिवाली हर वर्ष आती है और हम हर वर्ष हमारे हिंदू सनातन धर्म में बड़े हर्षोल्लास के साथ दिवाली मनाई जाती है, परंतु जो 22 जनवरी को दिवाली आ रही है ये 500 वर्ष बाद आ रही है। उस दिन जो हमारे हिंदू समाज के सब लोगों का, हरियाणा वासियों का, देशवासियों का सपना था कि रामलला अपने घर में जाएं, अपने भवन में जाएं, उसका उन सबका सपना पूरा हो रहा है। और आप देखिए ये पूरा संस्कार भारती ने किस ढंग से ये चित्र बनाए हैं और किस ढंग से बच्चों ने और लोगों ने मेहनत करके ये चित्र बनाए हैं। इतना लोगों में उत्साह है, मैं बता नहीं सकता। कहीं भंडारे लग रहे हैं, कहीं भजन संध्या हो रही है। कल मुख्यमंत्री आवास पे पहली बार राम भजन संध्या हुई, आप देखने लायक नज़ारा है। हर तरफ मंदिरों की सफाई हो रही है, लाइटों का प्रबंध हो रहा है, लोग पटाखे चलाने के लिए तैयार, हर जगह मिठाइयों का प्रबंध है। बहुत खुशी का माहौल है और ये खुशी का माहौल इसी ढंग से बना रहे।
तो बिल्कुल सुरेश गोयल हैं जो कि संस्कार भारती पंचकुला के प्रधान हैं। सुरेश जी, आपसे भी जानना चाहूंगा कि क्या मन में आई कि इस तरह की प्रदर्शनी लगाई जाए?
क्योंकि 500 सालों बाद हिंदू समाज को जो मौका मिला है कि अपने प्रभु राम को एक भव्य मंदिर में विराजमान देखें, तो संस्कार भारती की तरफ से भी ये सोचा गया कि हम भी अपनी गिलहरी की तरह कुछ अपना योगदान दें कला के माध्यम से, कि प्रभु राम में वातावरण बनाएं। तो हमने 36 कलाकारों को जो पेंटिंग एक पूरा कन्वास लगा कर 50 मीटर का, उसके ऊपर इकट्ठी 2 दिवसीय ये कार्यशाला का आयोजन किया गया। सभी कलाकारों ने प्रभु राम के चरित्र के ऊपर अपने अपने ढंग से प्रभु राम को चरित किया है। सब जो जितने भी चित्रकारी की है वो देखने योग्य हैं। हर एक चित्र में कोई ना कोई कथा का वर्णन है। जैसे जैसे जिन कलाकारों ने इस चित्रों को बनाया, हरेक के पीछे एक कहानी है, तो उन्होंने अपनी पूरी कहानी का वर्णन भी किया है। तो पूरा यवनिका का जो वातावरण था, 2 दिन पूरा राम में रहा। हजारों की संख्या में प्रभु के दर्शन करने के लिए जो चित्रकारी में दिखाए गए, जहाँ पे पब्लिक उमड़ी थी।
तो बिल्कुल सुनीत सिंगला हैं जो कि पंचकुला के पार्षद हैं। सुनीत जी, क्या कहेंगे, पूरा माहौल जो है वो राम में हुआ है?
बिल्कुल सही कह रहे हो, पूरा माहौल राम में है। 22 तारीख आने वाली है, आज तारीख 15 हो गई, हमारे पास 7 दिन बचे हैं। और आप देख रहे हो पंचकुला के अंदर आसपास पूरे इंडिया में हर जगह राम के नारे, राम के लिए लोग क्या क्या कर रहे हैं। ये दिवाली से ऊपर महोत्सव आने वाला है हमारी ज़िंदगी में। 22 जनवरी के लिए हम सब मिलकर ये अपील करते हैं कि अपने घरों में दीवे जलाए, घी के दीपक होने चाहिए, मिठाइयाँ बांटो और हर्ष की तरह ये पर्व बनाया जाए।
बिल्कुल हमारे साथ जय कौशिक भी हैं, यहाँ पंचकुला के पार्षद हैं। जय कौशिक जी, किस तरह से देखते हैं कि एक गिलहरी, जैसा कि सुरेश गोयल जी ने बताया कि गिलहरी जैसा योगदान उनका Ram Mandir के लिए है?
बहुत बढ़िया जो आयोजन कार्यक्रम का किया गया संस्कार भारती द्वारा, बहुत ही मतलब पंचकूला के इस पार्क में काफ़ी लोग सुबह और शाम को भी आते हैं, तो ये चित्र देखकर मतलब मन भी भावुक हो जाता है, क्योंकि कई लोगों ने मुझे बताया कि इतनी बढ़िया चित्र वहाँ पर लगाए गए हैं और पूरा देश राममय हो गया आज, मतलब राम सबके मतलब घर घर में राम राम हो गया। तो इस तरीके से मतलब बहुत लोग जागरूक हो रहे हैं और बहुत ही बढ़िया कार्यक्रम संस्कार भारती द्वारा ये किया गया। और मैं भी यही कहूँगा कि सभी अपने घरों में 22 तारीख को दीपक जलाएं और दीपावली की तरह हमारे राम जी का महलों में स्वागत करें सभी। मैं यही कहना चाहूँगा।
तो बिल्कुल आप देख सकते हैं कि यही अपील है कि महलों में स्वागत करें। और किस तरह से देखिए एक एक चित्र जो अपनी कहानी खुद कह रहा है, और ये कोई ऐसा नहीं है कि बहुत प्रोफेशनल जो कलाकार हैं उनके द्वारा ये बनाए गए हैं, जो आम लोग हैं, आम बच्चे हैं, उन्होंने कलाकारी की है और कलाकारी करके, और देखिए पूरा जो राम जो परिवार है, राम भगवान है, लक्ष्मण है, सीता है, पूरा जो एक भरत है, तो पूरा एक जो राम दरबार है वो आपको देख रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हर एक चित्र अपने आप में खुद की कहानी खुद कह रहा है। तो जहां पूरा देश राममय हुआ है और अलग अलग ढंग से लोग इस जो क्षण आया है, ये जो अद्भुत संयोग आया है, उसको भुनाने में लगे हैं, वहीं संस्कार भारती की ओर से भी ये एक प्रयास किया गया है। और संस्कार भारती के पदाधिकारियों का यही कहना है कि एक गिलहरी जैसा योगदान संस्कार भारती की ओर से यहाँ पंचकुला के यवनिका गार्डन में किया गया है, जिसका सभी लोग लाभ उठा रहे हैं। कैमरामैन राजेंद्र के साथ अंकित उदानी, News18 Panchkula.